दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर हम सीखेंगे या फिर हम जानेंगे कि आखिरकार यहाँ पर CoinsDCX application में फंड कैसे ऐड करें, क्योंकि हम सभी लोग जानते हैं कि CoinsDCX application से आप क्रिप्टो में ट्रेडिंग कर सकते हैं, क्रिप्टो में आप इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। जैसे कि आप बिटकॉइंस के अंदर बहुत सारी कॉइन्स हैं जिसे आप बाय एंड सेल कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले आपको इसके अंदर फंड ऐड करना होता है। तो आखिरकार CoinsDCX application में फंड ऐड कैसे करें, क्योंकि इसका प्रोसेस अलग होता है। और जैसे कि ग्रो हो गया, आ, एंजल वन हो गया, तो वो आपका इंडियन ब्रोकरेज एप्लीकेशन है, उसमें प्रोसेस अलग होता है, उसमें बहुत आसान होता है, लेकिन इसमें आसान नहीं होता है पैसे ऐड करना। तो कैसे आप पैसे ऐड करेंगे थोड़ा ध्यान से देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले आप इसे ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद यहाँ पर मिलेगा प्लस का आइकन, या फिर आप इसे अपडेट भी कर लीजिएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। तो आप जब इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। अब आप यहाँ पर कितने रुपए ऐड करना चाहते हैं, क्रिप्टो में ऐड करना चाहते हैं या फिर आप आईएनआर में ऐड करना चाहते हैं, तो अपना चूज़ करिएगा। तो हम यहाँ पर आईएनआर में ऐड करेंगे, यानी कि इंडियन रुपीज़ में। तो आप कितने ऐड करना चाहते हैं उसके लिए आपको नीचे मिलेगा विड्रॉल और उसके मिलेगा डिपॉजिट। तो आपको यहाँ पर डिपॉजिट पर क्लिक करना है। आप डिपॉजिट पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर आपको सबसे पहले अपनी बैंक अकाउंट को लिंक करना होगा, अगर आपने अभी तक लिंक नहीं किया है तो यहाँ पर आपको अपना अकाउंट नंबर एंटर करना है, वही अकाउंट नंबर यहाँ पर री एंटर करना है। यहाँ पर आईएफएससी कोड डाल देना है और उसके बाद प्रोसीड करना है, आपका बैंक यहाँ पर लिंक हो जाएगा। मैंने यहाँ पर सारी डिटेल्स अपनी इंटर कर दी है। अब आपको यहाँ पर क्या करना, थोड़ा नीचे आना है और नीचे दिखाई देगा प्रोसीड बटन और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी यहाँ पर इंटर हो जाएगा ऑटोमेटिक। उसके बाद आपके बैंक में एक रुपये डिपॉजिट किया जाएगा वेरिफिकेशन के लिए, तो यहाँ पर आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा और आपका बैंक ऐड हो जाएगा। तो इस तरीके से इसके अंदर आपका बैंक ऐड हो जाएगा। अब आप इसके अंदर फंड आसानी से ऐड कर सकते हैं। अब आपको यहाँ पर मिलेगा कितने रुपए ऐड करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आपको मिलेगा मिनिमम आप सौ रुपये ऐड कर सकते हैं और मैक्सिमम आप एक बार में फाइव लाख रुपए भी ऐड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर मात्र सौ रुपये ऐड करके आपको दिखाते हैं कैसे ऐड होगा। उसके बाद नीचे मिलेगा प्रोसीड टू पे या फिर आप कंटिन्यू टू पे और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आ जाएगा। अब आप यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कि यहाँ पर आपको कहाँ से पैसे जमा करना है। तो यहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपको जो पैसे पे करना है वो पैसे सिर्फ आपको सिर्फ पे करने हैं I am P S, यानी कि इस के माध्यम से आपको पैसे पे करना है। यूपीआई के माध्यम से आप पे नहीं करेंगे, ना ही आप नेफ्ट एंड आरटीजीएस के माध्यम से पे करेंगे। यानी कि आप यूपीआई ऐप से जैसे फ़ोनपे, गूगल पे से आप पैसा नहीं जमा कर सकते हैं और ना ही आप एनईएफटी, नेफ्ट और उसके बाद आरटीजीएस यानी कि जो पेमेंट ऑप्शन है इनका आप यूज नहीं कर सकते हैं। सिर्फ आप यूज करेंगे आईएमपीएस यानी कि इसके माध्यम से पैसा आप यहाँ पर जमा करेंगे। और पैसा जमा करने के लिए आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन मिलता है कि आपको यहाँ पर एक बैंक डिटेल्स मिल जाएगी। जैसे कि ये है अकाउंट नंबर, ये है आपका आईएफएससी कोड, ये आपका नाम है, ये आपके बैंक का नाम है और ये आपका मोबाइल नंबर है। तो बस आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है, आपको यहाँ पर अपना account number, IFSC code copy करना है और जहाँ पर भी आप अपने आईएमएसपीएस से के माध्यम से आईएमपीएस के माध्यम से पैसे ट्रांसफ़र करते हो वहाँ पर जाना होगा और वहाँ पर यह बैंक डिटेल डालकर अपना पेमेंट करना होगा। और उसके बाद नीचे आएंगे और यहाँ पर हाई हैव पे नाउ पर क्लिक करेंगे, आपका पैसा ऐड हो जाएगा। तो पहला प्रोसेस ये है। लेकिन अगर आप इतना प्रोसेस नहीं करना चाहते हैं, आपको नहीं पता है कि यार कैसे होगा और ये आईएमपीएस क्या होता है, तो आपको यहाँ पर कुछ नहीं करना है, बस आपको अपने नेट बैंकिंग पर क्लिक करना है। नेट बैंकिंग से डायरेक्ट आपका जो पेमेंट होता है वो आईएमपीएस के माध्यम से होता है। तो आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके ब्राउजर में आपका नेट बैंकिंग ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको अपना नेट बैंकिंग लॉगिन करना होता है, तो आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। जैसे आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे आ जाएगा कंटिन्यू टू लॉगिन और आप फिर से इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम और पासवर्ड इंटर करना होगा और नीचे दिया गया है कैप्चा, ये कैप्चा आपको यहाँ पर इंटर करना है और उसके बाद लॉगिन बटन पर क्लिक कर लीजिएगा। जैसे हमारा है एसबीआई बैंक, तो हमारे सामने एसबीआई का इंटरनेट बैंकिंग ओपन हुआ है। आपके पास जो भी बैंक होगा उसका यहाँ पर इंटरनेट बैंकिंग ओपन हो जाएगा। अगर आप इंटरनेट बैंकिंग अभी तक यूज नहीं करते हैं या आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो फिर आप इसका इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सारी जानकारी इंटर कर दी है। कैप्चा जैसा है वैसा ही आपको टाइप करना है। उसके बाद लॉगिन, जैसे आप लॉगिन बटन पर क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा आपके बैंक की तरफ से, वो आपको यहाँ पर कॉपी करके अपना ओटीपी पेस्ट करना है और सबमिट। जैसे आप सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब यहाँ से आपको पेमेंट करना होगा, कैसे करना है चलो हम आपको बता देते हैं। तो फिर आपको यहाँ पर मिलेगा थ्री डॉट और आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे पेमेंट एंड ट्रांसफ़र पर क्लिक करिएगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इस तरीके से पेज आएगा। अब यहाँ पर दिखाई देगा क्विक ट्रांसफ़र विदाउट एडिंग बेनिफिशरी, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरीके से पेज आएगा। यहाँ पर आपके अकाउंट दिखाई देंगे और उसके बाद आपका बैलेंस।
थोड़ा सा आपको नीचे की तरफ आना होगा। जैसे आप नीचे की तरफ आएंगे यहाँ पर मिलेगा बेनिफिशियरी नेम और उसके बाद अकाउंट नंबर, और वही अकाउंट नंबर यहाँ पर री इंटर करना होगा। यहाँ पर मिलेगा payment option with in SBI या फिर अदर बैंक। तो यहाँ पर आपको एसबीआई नहीं, आपको विथ अदर बैंक पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको फिर से सारी डिटेल्स मांगी, जैसे कि आईएफएससी कोड, उसके बाद ट्रांसफ़र मोड, आप इस पर क्लिक करेंगे, आप किस मोड से ट्रांसफ़र करना चाहते हैं, तो हम करना चाहते हैं आईएमपीएस। उसके बाद अमाउंट यहाँ पर डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर पूछा जाएगा पर्पज, आप किस लिए भेज रहे हैं, तो यहाँ पर आपको अपना पर्पज चूज़ करना है, तो हम डिपॉजिट एंड इन्वेस्टमेंट को चूज़ करेंगे। तो चलो हम यहाँ पर सारी जानकारी अपनी इंटर कर देते हैं। जैसे कि सबसे पहले आपको अपना नेम, यहाँ पर अपना नेम डालेंगे, उसके बाद अपना अकाउंट नंबर, तो इसे हम यहाँ से कट करते हैं। कट करने के बाद अपने हम यहाँ पर CoinsDCX में चलते हैं, तो यहाँ से हमको मिल जाएगा अकाउंट नंबर, तो अकाउंट नंबर कॉपी करेंगे। उसके बाद यहाँ पर हम अपना अकाउंट नंबर इंटर कर देते हैं, वही अकाउंट नंबर यहाँ पर इंटर करते हैं। थोड़ा ध्यान से देखिएगा, आपको अच्छे से पता चल जाएगा। यहाँ पर आपको अपना नेम डाल देना है, तो हम यहाँ पर अपना नेम डाल देते हैं, जो भी उसमें नेम है, तो हमारा नेम वहाँ पर है शिवम, उसके बाद फिर से शिवम, तो यहाँ पर हमारा दो बार नेम है, इसमें देख सकते हैं नेम है। अब यहाँ पर मिलेगा आईएफएससी कोड, यहाँ से आप आईएफएससी कोड कॉपी करेंगे। उसके बाद यहाँ से आ जाएंगे अपने नेट बैंकिंग पर और यहाँ पर आएंगे नीचे आईएफएससी कोड की जगह पर अपना आईएफएससी कोड इंटर करेंगे। उसके बाद बस आपको अमाउंट इंटर करना है, जैसे कि हम सौ रुपये पे कर रहे थे तो हम यहाँ पर सौ रुपये डालेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सारी जानकारी आपने इंटर कर दी है, आप फिर से देख लीजिएगा। यहाँ पर अपना नेम, यहाँ पर अकाउंट नंबर, वही आपको कंफर्म करना है। उसके बाद आप पैसे किस बैंक में भेज रहे हैं, अगर आप अपने ही बैंक यानी कि अपने ही अदर बैंक में भेज रहे हैं जैसे एसबीआई में ही, तो आप विद इन एसबीआई चूज करेंगे। आप किसी अदर बैंक में, जैसे कि हम जिस बैंक में भेज रहे हैं वो एसबीआई नहीं है, आप ध्यान से देख लीजिएगा। यहाँ पर आपके बैंक का नेम होगा, देख सकते हैं। तो हम यहाँ पर अदर चूज करेंगे, यहाँ पर उसका आईएफएससी कोड, यहाँ पर आपको ट्रांसफर मोड चूज करना है, अपना अमाउंट, उसके बाद नीचे और उसका I agree को एक्सेप्ट करना है, फिर आपको सबमिट। जैसे आप I agree को एक्सेप्ट करेंगे, अब यहाँ पर आपको क्या करना है कि पेमेंट आपको अपने किस बैंक से देना है। जैसे कि हमारे यहाँ पर दो बैंक अकाउंट हैं, देख सकते हैं कि ये है एक ये, तो हमें किस बैंक से पैसे पे करना है, तो आपको अपना बैंक चूज करना है कि हमें इस बैंक से पैसे पे करने हैं। उसके बाद थोड़ा सा नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद अब यहाँ पर आपको इसे सबमिट बटन पर क्लिक करना है। जैसे आप इसे सबमिट करेंगे, सबमिट करने के बाद थोड़ा सा वेट करेंगे, उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पर मिलेगा कंफर्म, यानी कि आपके सामने ये सारा का सारा ट्रांजैक्शन डिटेल्स आ गया है कि आप कितने रुपए ट्रांसफ़र कर रहे हैं।
किस अकाउंट में, उसका आईएफएससी कोड क्या है। उसके बाद कंफर्म, जैसे आप कंफर्म करते हैं, कंफर्म करने के बाद आपके सामने आ जाएगा इंटर हाई सिक्योरिटी पासवर्ड। तो यहाँ पर आपके बैंक से एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी को कॉपी करेंगे। उसके बाद यहाँ पर क्लिक करेंगे और अपना ओटीपी इंटर करेंगे। उसके बाद कंफर्म, जैसे आप एक कंफर्म करेंगे उसके बाद जो आपका पेमेंट होगा वो सक्सेसफुल हो जाएगा। थोड़ा सा आप यहाँ पर वेट कर लीजिएगा। तो देख सकते हैं कि हमारा यहाँ पर पेमेंट कंफर्म हो गया है। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा your I M P S fund transfer request posted successfully, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से आप अपना पेमेंट ट्रांसफ़र करेंगे। उसके बाद अब आप यहाँ से आ जाएंगे बैक। बैक आने के बाद अपने एप्लीकेशन पर चलेंगे। यहाँ पर आपको मिलेगा I have paid now, तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर दिखाई देगा पेमेंट सक्सेस, यहाँ पर मिलेगा you will redirect, यानी कि आपका पैसा आपके अकाउंट में ऐड हो गया है, जो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। देख लीजिएगा आपका पैसा इसमें ऐड हो चुका है। तो कुछ इतना प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा, यानी कि आपको यहाँ पर सीधा कहने वाली बात है कि आपको जो पेमेंट करना है वो सिर्फ I am P S के माध्यम से ही आपको पेमेंट करना होगा, चाहे आप नेट बैंकिंग यूज करें या किसी अदर प्रोसेस से करें। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।